चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं VB.NET के अंतर्गत डायलॉग बॉक्सेस। डायलॉग बॉक्सेस होते क्या है, जैसे मान लीजिए हम कोई चीज़ ओपन करना चाहते हैं, हम फाइल मेनू में जाते हैं, ओपन बटन पर क्लिक करते हैं, इस प्रकार की एक चौकोर विंडो आपके सामने आ जाती है। अभी चौकोर विंडो जो होती है क्या होती है, इंडिपेंडेंट होती है, यानी स्वतंत्र होती है, ना तो वो एप्लीकेशन के साथ लिंक होती है ना ही हमारे साथ में। तो एक प्रकार से मीडिएटर का काम करती है। जब भी हम उसमें कोई इंस्ट्रक्शन या फिर जो भी हम उसमें फीडिंग करते हैं वो किसको जाकर बताता है, एप्लीकेशन को। यानी कि डायलॉग बॉक्स हमारे और एप्लीकेशन के बीच में एक मीडिएटर के रूप में काम करते हैं। तो ऐसी विंडो जो कि इंडिपेंडेंट होती है, स्वतंत्र होती है और जो कि यूज़र और एप्लीकेशन के मध्य कनेक्टिविटी के लिए यहाँ पर सहायता करती है, उसे हम बोलते हैं यहाँ पे डायलॉग बॉक्स। ठीक है, तो इसी के बारे में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो डायलॉग बॉक्स बहुत सारे प्रकार के होते हैं, जैसे फाइल के अंदर जाएँ तो ओपन हो सकता है, ठीक है, उसके बाद प्रिंट हो सकता है, सेव हो सकता है, फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स हो सकता है, इसके अलावा पेज सेटअप का हो सकता है, कलर का डायलॉग बॉक्स हो सकता है। तो ये सभी जो है हमारे यहाँ पे VB.NET के अंतर्गत डायलॉग बॉक्सेस है जो कि आपको मिलेंगे यहाँ पे टूल बॉक्स के अंतर्गत। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं हम एक एक डायलॉग बॉक्स के बारे में। देखिए डायलॉग बॉक्स आपको ओपन का डायलॉग बॉक्स मिलेगा, सेव का मिलेगा, फॉन्ट का मिलेगा, कलर का मिलेगा, प्रिंट का मिलेगा, ये सभी डायलॉग बॉक्सेस आपको मिलेंगे। तो हम देखते हैं सबसे पहले open dialog box. Open dialog box को इस प्रकार देखा जाता है यहाँ पे open file dialog. Open file dialog नाम से एक क्लास रहती है और इसको कॉल करने के लिए हम जो है यहाँ पे one two three four five ऐसे लगाते हैं। तो लास्ट में क्या लग जाता है, वन टू थ्री फोर फाइव लिख जाता है। तो एक डायलॉग बॉक्स अगर लाए तो ओपन फाइल डायलॉग वन लग जाएगा, दूसरा लाए हैं तो ओपन फाइल डायलॉग टू लग जाएगा। तो इसका प्रयोग जो है फाइल को ओपन करने के लिए जो है डिस्प्ले होता है और जो भी हम चीज़ सेलेक्ट करते हैं उसको ये ओपन कर लेता है। इसके अंतर्गत शो डायलॉग नाम की एक मेथड काम करती है। जैसे हम बात करें यहाँ पे तो देखिए open file dialog one dot show dialog, ये जो है एक मेथड है और इसके अंतर्गत एक मैसेज शो होगा। देखिए मैसेज जो है डायलॉग का जो रिजल्ट है ओके आता है तो मैसेज बॉक्स में क्या शो होगा, फाइल का नाम यहाँ पे जो है वो जो भी फाइल है वो ओपन हो जाएगी। तो इस प्रकार से हम इसमें कोडिंग करेंगे, कोडिंग करके हम आगे देख लेंगे, ठीक है। और इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स आप देख सकते हैं, विंडो है, ओपन का डायलॉग बॉक्स आया, यहाँ से हम लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं और जो भी फाइल हमको ओपन करना है उसको यहाँ पे ओपन बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम यहाँ ओपन बटन पर क्लिक करेंगे तो जो हमारी सिलेक्टेड फाइल है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी, ठीक है। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है वो आप देख लीजिए, फिर हम इसका प्रयोग करके देखेंगे। तो ये नेम होता है, आईडी के रूप में काम आता है, ऐड एक्सटेंशन, एक्सटेंशन मतलब विस्तारक नाम होता है, फाइल की पहचान करने के लिए काम आता है ये। फिर उसके बाद चेक फाइल एग्जिस्ट है, ठीक है, चेक पाथ एग्जिस्ट है, डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट ई एक्स सी, इसके अलावा फाइल नेम, ये सभी जो है इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है। तो आप इसको एक बार पढ़ सकते हैं। अब दूसरा जो डायलॉग बॉक्स मिलता है वो मिलता है हमको सेव फाइल डायलॉग। तो सेव फाइल डायलॉग आता है, इसके बाद इसको वन टू थ्री फोर फाइव से हम जो है इंडिकेट करते हैं। तो इसका प्रयोग क्या होता है, किसी भी प्रकार की जो फाइल है एप्लीकेशन के अंतर्गत उसको सेव करने के लिए जो है इसका प्रयोग किया जाता है। एक विंडो खुलती है, विंडो में हम फाइल का नाम देते हैं, साथ में उसका टाइप देते हैं और उसको सेव बटन पर क्लिक करते हैं। इसके लिए भी यहाँ पे शो डायलॉग नाम की एक मेथड है, उसको यहाँ पे कॉल किया जाता है, ठीक है। इसके बाद इसकी भी कुछ प्रॉपर्टी होती है, जैसे कि हमारी जो ओपन फाइल की होती थी, तो यहाँ भी नेम होता है, ऐड एक्सटेंशन होता है, चेक फाइल एग्जिस्ट होता है, चेक पाथ एग्जिस्ट होता है, डिफॉल्ट ईएक्सी होता है और फाइल नेम होता है। ये सभी भी जो है इसकी प्रॉपर्टी यहाँ पर देखी जाती है सेव फाइल डायलॉग की, ठीक है। तो आगे जाकर हम इनका प्रयोग करके देखने वाले हैं। फिर एक और होता है फॉन्ट डायलॉग। तो फॉन्ट डायलॉग यहाँ पे जुड़ा हुआ था और इसका भी होता है वन टू थ्री फोर फाइव इसमें लग जाता है। तो इसका प्रयोग क्यों होता है? इसका प्रयोग जो होता है फॉन्ट जो है फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को डिस्प्ले करने के लिए होता है। इसके अंतर्गत हमको नेम है, साइज़ है फॉन्ट के, कलर है, टाइप है। कलर तो हमारा कलर डायलॉग बॉक्स अलग होता है, परंतु यहाँ पे भी हम उसको सेट कर सकते हैं, पर कुछ फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में आपको कलर देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीज़ों को सेटिंग यहाँ पे जो है फॉन्ट डायलॉग बॉक्स से कर सकते हैं। बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये सारी चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है। इसके लिए भी शो डायलॉग मेथड का प्रयोग किया जाता है। देख लीजिए यहाँ पे हम जो है इसको प्रयोग करके देखेंगे, इसकी प्रॉपर्टी भी आप देख सकते हैं। जैसे इसमें जो है कुछ एक्स्ट्रा जुड़ जाती है, जैसे नेम तो पहले पहले से ही है, कलर आपका जुड़ जाता है अलग से, फॉन्ट जुड़ जाता है, फॉन्ट मस्ट एग्जिस्ट है, मैक्स साइज होता है, मिन साइज होता है, सो अप्लाई होता है, सो कलर होता है। ये इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है किसकी, फॉन्ट डायलॉग कंट्रोल की। अब कलर डायलॉग जो होता है, कलर डायलॉग क्या होता है, किसी भी प्रकार का जो फॉन्ट है उसको सेलेक्ट किया गया है तो सेलेक्ट करे किए वाले जो फॉन्ट है उसमें कलर को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे कलर डायलॉग बॉक्स को प्रयोग में लाया जाता है। कलर डायलॉग के लिए कलर डायलॉग लिखा जाता है और एक दो तीन चार इसके नाम हो जाते हैं। इसके लिए भी यहाँ पे शो में शो डायलॉग मेथड का प्रयोग किया जाता है, तो ये हम यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इसकी भी विभिन्न प्रकार की प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे आप देख सकते हैं नेम होती है, ये नेम डिफाइन करता है, मतलब इसकी आईडी होती है। उसके अलावा इसका allow full open, any colour, colour, custom colour, solid colour only, ये सभी इसकी जो है प्रॉपर्टीज़ होती है। फिर एक होता है प्रिंट डायलॉग। तो प्रिंट डायलॉग भी प्रिंट डायलॉग वन टू थ्री फोर फाइव से इंडिकेट किया जाता है और इसका यूज़ जो है जो भी हमारा डॉक्यूमेंट है, एप्लीकेशन है, उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे प्रिंट करने के लिए इसका जो है ओपन करने के लिए किया जाता है प्रिंट डायलॉग कंट्रोल का, ठीक है। और यहाँ पे भी इसके लिए जो है शो डायलॉग मेथड का उपयोग किया जाता है। तो प्रिंट डायलॉग बॉक्स आपको इस प्रकार का दिखेगा, जिसमें आपको प्रिंटर का नाम सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप देखिए यहाँ पेज की संख्या यानी कि वन टू थ्री फोर फाइव जिस प्रकार आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कॉपीज़ देना पड़ेगा और कुछ और प्रेफरेंस आप देख सकते हैं, फाइन प्रिंटर, और साथ में जो है आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ प्रोसेस होती है प्रिंट से, और इसको शो कराने के लिए प्रिंट डायलॉग जो डायलॉग बॉक्स कंट्रोल है उसका यूज़ किया जाता है। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे नेम होता है, अलाउ प्रिंट टू फाइल होता है, अलाउ सिलेक्शन होता है, अलाउ सम पेजेस होता है, डॉक्यूमेंट्स होते हैं, प्रिंट टू फाइल होता है, शो हेल्प होता है, उसके अलावा शो नेटवर्क, ये सारी चीज़ जो है इसकी प्रिंटर की प्रॉपर्टीज़ होती है, यानी प्रिंट डायलॉग की। इसके अलावा एक यहाँ हम देख लिए लिंक लेबल होता है, तो ये भी देख लीजिए। लिंक लेबल क्या होता है, देखिए लेबल जो होता है किसी चीज़ को डिस्क्राइब करने के डिस्क्राइब करने के लिए, जैसे कंट्रोल है टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स को डिस्क्राइब करने के लिए टेक्स्ट बॉक्स के विवरण के लिए हम लेबल कंट्रोल लेते हैं। पर अगर हमको कोई लिंक देना है तो इसके लिए हम जो है यहाँ पर लिंक लेबल का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए इसके अंतर्गत कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, एक्टिव लिंक कलर होता है, मतलब इसका कलर सेट कर सकते हैं, डिसेबल लिंक कलर होता है, लिंक कलर, लिंक एरिया और लिंक बिहेवियर, उसके बाद लिंक्स होता है, ठीक है। तो इसका आप जो है प्रयोग देख सकते हैं, हम आगे चलकर देखेंगे। जैसे मान लो मान लो हमको इसको, इसके अंतर्गत किसी चीज़ के लिंक को अप्लाई करना है तो उसके लिए हम लिंक लेबल का प्रयोग करते हैं। तो हम यहाँ पे सभी डायलॉग बॉक्स का उपयोग करके देखने वाले हैं। तो डायलॉग बॉक्स कौन कौन से हो सकते हैं? ओपन हो सकता है, सेव, फॉन्ट, कलर और प्रिंट। चलिए इसके लिए स्टार्ट कर लेते हैं visual studio को। स्टार्ट बटन में जाएंगे, visual studio 2012 या 2019 किसी को भी आप ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप जाएंगे फाइल मेनू में, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, विजुअल बेसिक टेम्पलेट के अंतर्गत लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, उसका टाइप जो है windows और उसका एप्लीकेशन जो है टेम्पलेट windows फॉर्म एप्लीकेशन को हम सेलेक्ट करेंगे, नाम लिखेंगे और ओके बटन पर क्लिक करेंगे। इतना आप करोगे तो आपके सामने जो है एक डायलॉग बॉक्स मतलब एक windows फॉर्म एप्लीकेशन आ जाएगा, जिसके अंतर्गत हम जो है सभी डायलॉग्स को यहाँ पे काम करा सकते हैं। तो जो हमारा डायलॉग बॉक्स लेने वाले हैं उसके लिए हम यहाँ पे पांच बटन ले लेते हैं, ठीक है, एक दो, चलो यहाँ पे हम जो है डायरेक्टली डिज़ाइन कर लेते हैं, ठीक है। इस प्रकार हम जो है इसको क्लिक कर सकते हैं। इसका साइज़ बढ़ा लेते हैं, साइज़ पहले बढ़ा लेते हैं क्योंकि हम जो इसको कॉपी पेस्ट कर लेंगे या फिर लेकर आ जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से एक बटन आ गई हमारी, बटन वन, ठीक है। उसके बाद ये बटन टू आ गई, बटन थ्री यहाँ पे आ गई, उसके बाद बटन फोर और बटन फाइव, ठीक। यहाँ से हमने देखे हम पांच डायलॉग बॉक्स यहाँ पे लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम पहले का नाम रख देते हैं क्या, ओपन, मतलब इसको अगर क्लिक करें तो ओपन डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होना चाहिए। दूसरे वाले क्लिक करें तो सेव का आना चाहिए, तीसरे वाले क्लिक करें तो प्रिंट का आना चाहिए, चौथे वाले क्लिक करें तो फॉन्ट का आना चाहिए, उसके बाद जो है कलर का, ठीक है। अब हमने कितने डायलॉग बॉक्स लिए हैं, पाँच, मतलब पांच बटन ले लिए हैं। अब डायलॉग बॉक्स के लिए हमको कंट्रोल लाना पड़ेगा, कंट्रोल लाएंगे तभी तो उनको कॉल करेंगे। तो यहाँ पे आपके पास में अभी कंट्रोल नहीं है, कंट्रोल कहाँ से लाओगे आप? देखिए यहाँ पे टूल बॉक्स में जाएंगे हम, तो टूल बॉक्स में सभी को हम जो है हाइड कर लेते हैं, मतलब कैटेगरीज को। तो ऑल windows का फॉर्म दिख रहा है, उसके बाद कॉमन कंट्रोल दिख रहा है, कंटेनर, उसके बाद मेनूज बार दिख रहा है, डेटा, कंपोनेंट, प्रिंटिंग। यहाँ देखिए आपको डायलॉग बॉक्स दिख रहा है। तो डायलॉग्स में आप जाओगे तो आपको देखेंगे, देखिए आपको देखिए कलर का दिखेगा, उसके बाद आप देखिए फॉन्ट, ओपन, सेव, और प्रिंटिंग में जाओगे तो प्रिंट डायलॉग बॉक्स आपको दिखेगा। तो हम सबसे पहले किसको लेकर आएंगे, सबसे पहले हम लाएंगे ओपन को। डायलॉग बॉक्स में जाएंगे और यहाँ देखिए ओपन लिखा है, ओपन को लाकर हम यहाँ पे छोड़ेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे ओपन का डायलॉग मतलब जो कंट्रोल लाए है वो दिख नहीं रहा है। तो हम इसके पहले बात किए थे, एक और यहाँ पे एरिया होता है जिसको बोलते हैं कंपोनेंट ट्रे। कंपोनेंट ट्रे में आपको देखिए ये जो कंपोनेंट्स मतलब जो डायलॉग बॉक्स है, टाइम टाइमर वगैरह है, वो आप यहाँ पे देखेंगे। तो ओपन फाइल डायलॉग वन नाम से ये आ गया है। उसके बाद दूसरा क्या है, सेव। तो सेव के लिए हम क्या ले आते हैं, चलिए पहले ओपन को हम ला कर देखते हैं। ओपन फाइल डायलॉग वन आया है और शो मेथड का हमको प्रयोग करना है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बटन के अंदर ओपन, चलिए मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ये बड़ा करें, यहाँ से ओपन फाइल डायलॉग, ठीक है, ओपन फाइल डायलॉग बना गया और शो डायलॉग मेथड है, इसको हम ऐसे करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसको रन करा के देखेंगे। रन करा के स्टार्ट डिबगिंग अगर करें तो यहाँ से ओपन करके देखिए आपको एक डायलॉग बॉक्स दिख रहा है यहाँ पर। देखिए ये क्या है, ये ओपन फाइल डायलॉग है, मतलब ओपन डायलॉग बॉक्स है जो किससे आया है, ओपन से। और कैसे आया है, ये बटन में हमने कोडिंग करें डबल क्लिक करके open file dialog one dot show dialog करके, ठीक है। अब शो डायलॉग आपको पता चल गया मेथड है। उसके बाद हम जो है डायलॉग बॉक्स का नाम लिखते जाएंगे और इनको शो कराते जाएंगे। दूसरा डायलॉग क्या है, सेव। सेव को लाकर भी आप ऐसे ड्रॉ छोड़ दीजिए तो कंपोनेंट ट्रे में आ गया save file dialog one. Save में जाएंगे फिर से और यहाँ लिखेंगे save file dialog one dot show dialog, इस प्रकार लिखोगे तो अब रन करोगे तो रन करने के बाद आपको दिखेगा सेव। सेव जैसे करोगे तो यहाँ आप देखिए सेव एस का डायलॉग बॉक्स आया। देखिए यहाँ पर सेव एस का नाम दे सकते हैं आप, लोकेशन सेलेक्ट करके सेव कर सकते हैं, पर उसके लिए भी कुछ एडवांस कोडिंग होती है तो हम बाद में जब एप्लीकेशन बनाएंगे तो उस समय इसकी कोडिंग हम कर लेंगे। फिर नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है प्रिंट। तो प्रिंट के लिए कहाँ पर जाएंगे, प्रिंटिंग वाले उसमें जाएंगे एरिया में और यहाँ प्रिंट डायलॉग को लाकर छोड़ देंगे। प्रिंट में जाओ और क्या लिखना है आपको, print dialog, print dialog one और dot show dialog, print dialog one show dialog कर दे और स्टार्ट करे। तो स्टार्ट करे तो प्रिंट वाले में प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आएगा। देखिए ये आया प्रिंट का, तो किससे आया, प्रिंट से। कैसे आया, प्रिंट डायलॉग वन जो कंट्रोल है उसका नाम लिखे हैं और डॉट शो डायलॉग करके हमने यहाँ पे मेथड चलाए हैं, तो इसके लिए प्रिंट डायलॉग बॉक्स शो हो गया। फिर बात करते हैं फॉन्ट की। तो फॉन्ट आपको कहाँ दिखेगा, फॉन्ट आपको डायलॉग्स के अंदर दिखेगा। तो फॉन्ट कहाँ दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पे आपको फॉन्ट दिख रहा है। लाकर छोड़ दो, फिर से नीचे आके देखे फॉन्ट डायलॉग वन करके आ गया। फॉन्ट में जाएंगे और यहाँ लिखेंगे font dialog one dot show dialog, ठीक है, शो डायलॉग इस प्रकार लिखेंगे और उसके बाद इसको रन करेंगे। तो यहाँ देखिए फॉन्ट पे क्लिक करें तो फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स आ रहा है, जिसमें जो है नोटपैड की बेसिक चीज़ें आपको दिख रही है डायलॉग बॉक्स में। फॉन्ट की स्टाइल है, फॉन्ट का जो टाइप है यानी बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन है, उसके बाद उसका साइज़ है, स्ट्राइक अंडरलाइन, ये सारी चीज़ दिख रही। हम जो भी चेंजेस करना चाहते हैं कर सकते हैं, परंतु इसके लिए हम जो है अभी और एक और कोडिंग करना पड़ता है, तो अभी इसको रहने देते हैं। सिर्फ आपको शो करना हुआ देख, मतलब शो करते हुए देखना है। लास्ट बचा है कलर, तो कलर के लिए हम कहाँ जाएंगे, देखिए यहीं पे आपको कलर लिखा है तो यहाँ लाके छोड़ दीजिए। देखिए कलर डायलॉग आ गया है। यहाँ पे जाएंगे और क्या लिखेंगे, colour dialog one dot show dialog, ठीक है, इस प्रकार हम इसको लिखेंगे और इसको रन कर देंगे, ठीक है, स्टार्ट डिबगिंग। यहाँ देखिए हम जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपके सामने क्या आ गया है, कलर का डायलॉग बॉक्स आ गया। हम जो भी कलर सेलेक्ट करना चाहते हैं ओके करेंगे तो कलर अप्लाई हो जाएगा। कलर अप्लाई करने के लिए भी हमको जो है क्या करना पड़ेगा, कुछ और कोडिंग करना पड़ेगा। तो आप देखिए यहाँ पे हमने डायलॉग्स को देखे हैं, ओपन, सेव, प्रिंट, फॉन्ट और कलर। इनमें हमने नाम लिखे हैं, परंतु इनमें कोडिंग करने से पहले आपके पास में ये जो है डायलॉग बॉक्स होना चाहिए। डायलॉग बॉक्स कहाँ से लाए हमने, टूल बॉक्स के अंतर्गत प्रिंटिंग और डायलॉग्स के अंतर्गत आपको विभिन्न डायलॉग दिख रहा है, उनको लाकर आपको यहाँ छोड़ना है। वो आएंगे कहाँ पे, कंपोनेंट ट्रे में। कंपोनेंट ट्रे में आएंगे या कंपोनेंट एरिया में, तो यहाँ पे आप जो है इनका नाम देख सकते हो। उस नाम को क्लिक कर, मतलब उस नाम के अनुसार आप यहाँ उसका नाम लिखोगे और डॉट शो डायलॉग करके मेथड लगाओगे। तो जब भी आप रन करोगे तो उस बटन में उसी आ, मतलब जो डायलॉग बॉक्स को शो कराया जाएगा जिसकी कोडिंग की गई है, पर कोडिंग करने से पहले आपको ये लाना पड़ेगा, तो ध्यान रहे ये चीज़ आपको। देखिए यहाँ पे हमने जो है इसके अलावा लिंक लेबल देखे तो लिंक लेबल जो होता है किसी भी चीज़ को यहाँ पे लिंक करने के लिए होता है, मतलब वेबसाइट की यूआरएल और उसको लिंक करने के लिए यहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सभी डायलॉग बॉक्स यहाँ पे समझ में आए होंगे, ठीक है। ये देखिए हमने देखे हैं ओपन, सेव, फॉन्ट, कलर और प्रिंट। तो यहाँ आप देख सकते हैं ओपन फाइल डायलॉग हमने देख ली है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसकी प्रॉपर्टीज़ जो है आप यहाँ पढ़ लीजिए। सेव फाइल डायलॉग बॉक्स देखें, फॉन्ट डायलॉग देखें, उसके बाद कलर डायलॉग देखें, उसके बाद प्रिंट देखें। तो ये सभी डायलॉग बॉक्स हमने यहाँ पे पढ़ लिए हैं। I hope सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। इसके अलावा अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।